शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कर दोरां में झालओो ettर टू का भूले अव्सक्क फेरेया का कियाएब pokli कि अव्सक्राएब न आधें हूआर खरादा लिएकन थ माजी माजी, चिंता की कोई बात नहीं है महाराज जल्दी होस में आ जाएंगे महाराणी, जी कंचन और कपोरी आ गहीं या? हाँ महाराज, खबर पहुच गहीं है वो लोग आते ही होंगे पिता श्री महाराज, महाराज, महाराज देखिए आपके दोनों बेटी आ गही है बेटी कंचन, कपोरी पिता श्री, आप जैसा बीर पुरूष इतना चिंतित क्यूं हो? हाँ पिता जी बेटा, अब मेरा आखरी समय चल रहा है पता नहीं कब तक ये शरीर मुझे साथ देगा लगता है कि ये राजगादी किसी को सोब दूँ और सन्यास ले लूँ पिता पृत्वी प्रणाम डाना जी आओ मेरे पोते आओ तुम्हें देखता हूं तो मेरे इंडो आखों में एक चमक आ जाती है पेटी सही उत्ता तुम्हारे पिता जी जेचंग चैसे है पिता चीने राज्य जीतने के लालस में लड़ाई के लिए दूसरे जगे गये हैं क्यों दादी मा हाँ बिता एक बार राजगदी में बैठने के बाद हार एक राजा का मान राज्य जय करने के लिए उताबला हो जाते हैं दादी मा मैं यार पिर्थवी बाहर खिलने जाए हाँ बेटा चल पिर्थवी बड़ी बेहन क्या देख रहे हो यही कि दूनों का जोरी कितना सुन्दल लग रहा है परंतु यह जोरी अखन रहे यह सबना पुरा होना भी मुश्किल है कारण कनोज राज जैचन तो चोहनों को हमेशा नफरत करते हैं सैयूकता चोहनों के नाम से भारतवर्ष के सभी राजपुत कापते हैं पर मैं तुम्हें देखके नहीं कापती हूँ पिर्थवी अगर तुझे हिम्मत है तो हम शादी वाला खेल खेले और अगर तुझे शादी में अमंत्रा ना मिले तो हाँ हाँ पिर्थवी फिर तू क्या करेगा तेव अनिरुद्धनी जैसे उशा का हरण किया ऐसे मैं भी तुमारा हरण करूंगा ओ बालं सातो जनम तू मेरा साथी आरे सातो जनम नहीं जन्मो जनम मैं तेरा तू मेरी रे ओ बालं सातो जनम तू मेरा तू साथी आरे मैं तेरी तू मेरा रे हो बच्चपन की प्रीत चो भूले ना भूला बच्चपन की प्रीत चो भूले ना भूला पहली प्रीत से दिले धड़क जाए दिले धड़क जाए कहूं कैसे तुझे हाए जो वासे ना कहाए जाए दिले हाए मचल जाए जब ही देखो तुझे हाए खाले कसं जन्मों जन्म थाले कसं जन्मों जन्म तु मेरी में तेरा रे अलबालं जन्मों जन्म में तेरी तु मेरा रे तु मेरा तु साख्या रे आज फिर मुझे अग्या दीजे पिता जी सुखी रहो बेटी मैंने मेरी गद्धी पृतिवी को देने का अनिश्चय कर लिया है इनको उपर आपका पुरा हाग है पिता जी परन्तु तलवार का सामना करने के लिए तयर रहना किसकी तलवार मेरा बेटा जैचांद्रा ठोर का कारणों हमेशा बोलता है राजनिंती में कोई रिष्टे का स्थान नहीं सैयूकता लो ये मुद्रिका मैं तुम्हें अपनी तरफ से भेट दे रहा हूँ पिर्थवी तुम्हारे बेट को मैं जिन्दे की भर संभाल के रखूंगी राजकुमेरी साहिबा दादी मां जाने के लिए तैयार है चलिए चलती हूँ पिर्थवी मैं जा रही हूँ पिता जी पिता जी अरे आ गई बेटा सैयूकता हाँ प्रणाम माता जी प्रणाम बेटा माता जी बेटा सैयूकता जा जरत ठीके माता जी मुझे मिली हुई खबर के अनुसार अनंग राई जी अपनी दिल्ली पुरुत्वी राज को देना चाहते है यह तो उनकी इच्छा की बात है यह जी ऐसा होगा तो मैं दिल्ली पे आकरमन करूंगा तो ये लड़ाई में तुमें सबसे पहले मेरा सामना कनप बढ़ेगा अपने बेटे के सामने तलवार उठाओगी माता जी आप समझती क्यूं नहीं हो कि दिल्ली भारत का केंद्र बिंदू है और उसे संबालने की ताकत चवान बंधू हमें नहीं है और मैं कुछ भी करके द पुत्र को दिल्ली की कद्धी मिले इसलिए अनंग राई के साथ रहते लेकिन सोमय सवर अभी तक जैचन की शक्ति को पैश्चान था नहीं है जोवान की शक्ति का माप कुनोज के राथड़ों को नहीं मालूम होगा खून का एक एक कत्रा वहां सो सो शूर्वीर शहीद हो ये बात की खबर जैचन को नहीं होगी देवी ये तो राजनीती का केड़ा है राजन मैंने भी पिता जी को बहुत समझाया पर उन्होंनों भी पृत्वी का उत्तराधिकार बनने का निर्णय कर लिया है मा मुझे दिल्ली के गादी मिले की इसमें जैचन को क्या दिक्कत है बेटा राजगादी प्राप्त करना और उसे टिकाये रखना इन दोनों में बहुत फरेक है मा छोटा हो फिर भी इन बड़े लोगों की बाते मेरे समझ में ना आए मोत का मुट्टी में लेका नीन न ले चोहान तेरे बीना हमें सुना सुना लगेगा सुनो एक तुमें मेरे दोस्त तु दिल्ली जाके हामें भूलतो नहीं जाएगा तुमसे क्या छोपाओ मित्र खास कारण है सयूकता ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई हे देवादी देव महादेव दीन रात में यही प्रार्थना गरती हूँ पिर्तवी को जगत का प कर खास कर देवाद का गरिक सच सवर के तुलसी मईयां को सच सवर के तुलसी मईयां को क्या कागा बुले मैं तेरी दीवानी सच सवर के तुलसी मईयां को चड़ाया था मैंनी पानी क्या कागा बुले मैं तेरी दीवानी क्या कागा भुले में तीरी दिवनी साजन का चहरा है धड़क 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 धड़की ये दिल अंग में तूफाला गियों रात में जो सपना देखी साजन का चहरा है धड़क धड़क था धड़के ये दिल लंगं तूफ़ा लागे सुने रे बालं आ सुने लोटा है सुने रे बालं आ सुने लोटा चुने रे भीग जाए क्या कागा बोले में तेरी दिवनी अकिली चेलू भरी बाजार में तुझे ही धूने साजन भवसागर में डूब गई में छोड़के लाजशरन अकिली चेलू भरी बाजार में तुझे धूने साजन भवसागर में डूब गई में छोड़के लाजशरन पानी में सरके भीगी चुनरिया पानी में सरके भीगी चुनरिया लटो मेरी उलजाई आएका आगा बुल में तेरी दिवानी काला काला कववे उड़ उड़ जाए पर देश वहां मेरी प्रेमिका को सुदे दे मीठा संदेश साइया को संदेश भेजते नट खट ये जो कागा साइया को संदेश भेजते नट खट ये जो कागा थर थर कापी मेरी जवानी सैया बिन में जो आधा क्या करू बता दे मैं ना समझ हूँ प्यार में होई मैं पानी हाए का अगा बुले मैं तीरी दीवानी हाए का अगा बुले मैं तीरी दीवानी सज सवर के तुल्सी मैया को चढ़ाया मैं नी जुपानी हाए का अगा बुले मैं तीरी दीवानी हाए का अगा बुले मैं तीरी दीवानी इस सुन्दर देवी के रूप के दर्शन करने की बहुत इच्छा थी आज वो पूरी हुई है संयुकता पर तीर्शी नजर करने वालों की आखे फोटने की ताकत वो खुद रखती है उससे पहले तो तेरा सब कुछ लुट गया होगा ए तल्ले अरे सुन जरा कनोज की राजकन्या पर बुरी नजर रखने वाले जरा सुन के सिंग के गूफा में गर्दन डालने से सिफ मौत ही मिलती है और नागीन को छेडने से सिफ जहरिला डंक मिलता है आज तो मैं तुम्हें जाने देती हूँ हमिर कभी हार नहीं माना है और आज एक औरत के हातों से उसे हारने की नोबत आई लेकिन इस हार का बदला उसे बहुत भारी पड़ेगा सरकार उनको आपके शोर्ये के बारे में कुछ पता नहीं है वो राठोड राज जरचन की बेटी है उनके भी पिता बहुत ही पराक्रमी है पराक्रमी? उस पिता को तुम पराक्रमी कहिते हो जो खुद के राज्य के विस्तार के लिए रिष्टेदारों के सामने यूद की घोशना करता है मैं उसकी बैटी को प्राप्त करके उसका ना काटना चाहता हूँ सरदार बहुत सरे काम जो बल से नहीं होते वो दिमाग से हो जाते है इसलिए भारत की इतियास में चानक का क्या नाम इतना बड़ा सुवर्ण अक्षरों में लिखा गया है चानक के बुद्धी समझ गया सयुकता को हसिल करने का काम चूट की बजाते ही हो जाएगा किन्तु उससे पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि सयुकता प्रेम किसे करती है सयुकता उसके पिता जी के दुश्मन के बेटे प्रित्वी राज से प्यार करती है प्रित्वी राज चौहान तिर तल्वार के साथ घोड़े पे होके सवार अरे वीरों के वीर ऐसे प्रित्वी राज को ये चंदन बारोट का धेर सारा प्राणाम चंद मेरे वीरता के गुंडान गाते गाते कहीं आप मुझे ऐसा ना बना दो कि मैं अपनी वीरता पे ज़ादा घबन करने लग चागा अगर ऐसा समय आया मित्र तो ये चामूंड और कैमास तेरा दाया और बाया हाथ बनके ख़ड़ा रहेगा तुमें अगर खरोज भी आई तो उससे पहले हम दोनों भाय अपनी जान की बाजी लगा देंगे अरे तुम जैसे भादुर जिसके मित्र होते हैं उससे इस दुनिया में कौन जीत सकता है पुर्थवी कभी श्त्री का प्यार मित्र को भी दुश्मन बना देता नहीं चंद ऐसा समय आएगा तो तुम मुझे कभी भी इस चीज से आउगत करा सकते हो तुम्हारा हक है परण तुमान उस समय अगर सयुक्ता तुम्हारे सेनखन में होगी तो सयुक्ता कहीं वो मुझे भूलना गई हो एक क्या करो मैं बोलो सजना तेरे नएन से हर दिल में तीर लगे एक प्रित्मी राज चाहार प्रित्व एक प्रित्र लगे ए नीन्द उड़ गई रातों की और दिल है उदास पल पल जागे ये अखियां अरे दिल कहीं पे लागे ना आज शरद शरद पूनम की रात है अरे आती है आती है याद सजनी की याद आती है बच्पन की वो बाते वो मीठी मीठी यादे मैं आ गई पृत्वी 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 यहां पर नहीं है पृत्वी शायद पृत्वी ने मेरे प्रेम की परिक्षा लेने के लिए तो वैसा पत्र नहीं भेजा होगा हाँ राठोल राज जैचन की लाडली उस दिन तो मुझे तलवार में हरा दिया और मेरा दिल जीत लिया तो क्या अभी भी तेरे दिल में हाप आकी है शिदी तोरह से मान जाएगी तो प्यार से संसार भुकतेंगे भौरे ये ब्रह्म में नहीं रहना मैंने तो मेरे रुधे के मंदीर में प्रुत्वी की प्रतिमा कब से बसा ली है तो आज तेरे प्रेम की परिक्षा होने दे मैं भी देखता हूँ के प्रुत्वी अजमर से तुझे कैसे बचाना आता है अरे प्रेम का साथ तो साथ साथ स वे आजा गोरे है कहा बचका जाओगी था जजाओगी कहां है पृत्वी प्रेम की ताकत मेरे पृत्वी को जरूर खीच के लाएगी बुला अब किदर जाओगी बुला तेरे पृत्वी को कौन बचाएगा हमसे तुम्हें कहां है तेरा पृत्वी है ओए लड़के इस चौड़ तो मुझे इसना अच्छा सिशाना तेरे पृत्वी के सिवाई किसी का अच्छा नहीं हो सकता है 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 युद है इस करे है इस कि अ खखशे खुच्चु थैं कि अ कि अ फसल अutan कि माया ढ़े ईडत अबर रज़पस कि अएड़ रहे लू जए जिए जए ब में ड़न ईह अएडर आप झाव प्राइड ग्यों रहे जिए जडरीज़ है प्राइड प्राइडर हुआ है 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 मुझे तो विश्वास ही था कि तुम जरूर आओगे पर इतनी देर होने के वजह इतनी देर आप क्या बोल रहे हों आप मुझे नहीं पच्चाना पर इसी तो पहचानते होगे न यह मुद्रिक तो मैं सरय लिए हैं होई जब इसे दिया था दभ वो सह्यूक्ता का बच्पना था कि कर आज आ अवर मेरा दिल हमेशा ही आपको मिलने के लिए तरस्ता रहता पर आपकी बत्नामी के डर से अब पर मैं तो तुम्हारा संदेशा मिलते ही दौड कर चली आई यह पड्रैकर संदेशा हाँ यह वह संदेशा भेजाई नहीं था उन्वलैने मिट्ल चंद आखे धन्य हो गई सेयुकता बातों बातों में समय का पता ही नहीं चला देखो सुर्य दिव आ गए है सुबह उने आई है चांड ढल जाए कि सूरज उग जाए इसकी मुझे परवा नहीं अब तो तुम्हारी बाहों में मुझे मुझे अच्छा लगेगा मौत की तरफ आपक का साथ है बालम साथो जनम तु मेरा तो साथी आरे साथो जनम नहीं चनमों चनम मैं तेरी तो मेरी रे ओ बालम साथो जनम तू मेरा साथी आरे अरे मैं तेरी तू मेरी रे हे तेरे ही प्यार से योवन लहराई योवन लहराई लहरों में डूपने के दिल लले चाओ आयतन का मिलन आये मन का मिलन आये मन का मिलन अरे ओ सजनी छोड़ शरम तू मेरी मैं तेरी हूँ ओ बालम तेरी कसं तू मेरा मैं तेरी रे हाँ हाँ मैं तेरी तू मेरी रे क्यूं तू ऐसे गोरी शरमाई काहे शरमाई क्यूं तू ऐसे गोरी शरमाई काहे शरमाई पूरी जो मंग मेरी आख शरमाई आख शरमाई ये प्रेम की भाषा मुझे समझ में न आये ओ प्रीतन ना तोड़ो कसं तू मेरा मैं तेरी रे ओ सजनी मुझे तेरी कसं मैं तेरी तू मेरी रे अहा तू मेरा मैं तेरी रे हो जब तक रहेगा सूरज चंदा तक रहोंगी मैं तेरी साथ नाना चंदा के साथ रहेंगे जन्म जनम मैं तेरी तू मेरी रे हा तू मेरा मैं तेरी रे हुआ बालन जनम जनम तू मैरा मै तेरी रे मा तेरी तू मेरी रे हा तू मेरा मेरी रे महाराज अजमेर नरेश सोमेश्वर जी की चेह हो महाराज मैं दिलने से आ रहा हूं महाराज अनंग राज तुवर ने खुद के उत्राधिकारी के रूप में आपके पुत्र पित्वे राज जी का चहन किया है और आपको जल्दी से जल्दी दिल्ली बुलाया है आपके महाराज को मेरा प्रणाम कहना और कहना पुर्थ वी को लेके हम लोग समय पर आज जाएंगे जी सुना महाराणी, अपना पुर्थ वी दिल्ली पती होगा हाँ राजन, हमारे पृत्वी को उदिली की गद्धी मिली है, ये सुनकर जैचंद अब चुप नहीं रहेगा, राठोडों के फौज लेकर जरूर आक्रमन करेगा अगर राठोड खेल सकते हैं तो चोहान ने भी चूड़िया नहीं पहनी है माह, मैं भी आप जैसे महान माता पिता का बेटा हूँ माह, देखते हैं किसकी तलवार में ज़ादा दम है, सब के सब जंग में जीत के आऊँगा माह देखता हूँ किसकी जीत होती है और किसकी हार होती है, संग्राम करने के लिए तो जैस्चल हमेसा तयार है माह, मैं आज से प्रतिग्या करता हूँ कि जब तक दिल्ली की गद्धी से प्रुथी राज को दूड़ना करूँ, तब तक मैं सुबह का भोजन नहीं करूँगा तेरी ये जीद और ये तेरा जुटा अभिबान एक दिन भारत वरस को भारी पड़ेगा बेटा, और ये तेरा कुटुम क्लेश भी एक दिन राजपुत को भारी पड़ेगा बेटा, और तेरी ये प्रतिग्या, तेरी ये प्रतिग्या एक दिन भारत की गत्ति को यवनों क भारत की गति पे एक दिन तेरा ये बैटा जैशन बठेगा तो इस जनम में तू तेरे ये सपने भूल जा बैटा जब तक मैं जिन्दा हूं तब तक तुम्हारे ये सपने पूरे नहीं होंगे मेरे सपनों को साकार करने के लिए मैं क्या करूंगा ये तू देख रहे ना दादी मा प्रुत्वी राज को दिल्ली की राज गादे मिलेगी तो पिताजी इतने नाराज क्यों हो रहे है बेटी राज सत्ता कभी कभी लोगों को अंधा बना देती है इस वज़े से भले बुरे का विचार भी भूल जाते है लेकिन दादी मा प्रुत्वी राज ने पिता एक पृत्वी राज दिल्ली के गद्डी पर बैठे कि तेरी पिता जी कभी नहीं चाहते थे आप क्या चाहते थे बेटी मुझे तो विश्वास हे कि पृत्वी राज दिल्ली की गद्डी की शान बढ़ाएगा तो फिर दादीमा आप पृत्वी राज्जा पिशेक में आशि तिहुं संयुकता कि तो बच्पन से पृत्वी को चाहती है पर इन्तु तुम्हारा दिली जाना ये जले में अंगार का काम करेगा माराजा पृत्विराज की जय हो माराजा पृत्विराज की जय हो माराजा पृत्विराज की जय हो महरजा पृत्विराज की जैवों आश्री वाट दीजे नाना जी दिल्ली बदी माराजा पृत्विराज चोहान की जै हो दिल्ली बदी माराजा पृत्विराज चोहान की माराज पृत्विराज चोहान की अगर आप इसे स्विकार करोगे तो हमें अपनी जाज पे गरव होगा माराज पृत्विराज चोहान की जै हो हे सब का रखवाला नारी के आवरू का रखवाला ऐसे राजा का सतकार करो मेरे भारत के लोगों सबसे बड़े ये वीर महान दोनों हाथ से चलाए बान अरे रनवीर पृत्विराज चोहान को मेरे सत सत प्रणाम करे कवि चंद्र तुम्हारा वखान महाराजा पृत्विराज की जै हो आप कौन हो देवी? देवी देवी शब्द सुनकर मन को शांती हुई दिल्ली पती मैं तो राज्य रज्य नगर नगर दरबार दरबार नाचने वाली एक नरत्यांग ना हूँ तो है सुन्दर नारी इस दिल्ली की दरबार की शोवा बढ़ा दो दिल्ली की दरबार के वावा लेने से पहले मैं पृत्विराज पती को एक प्रश्ण पूछना चाहती हूँ इसका जवाब अगर सच्चा होगा तो मैं जरूर नाचूंगी मतलब तुम महराज के परेशा लेना चाहती हो शांद रहो हुबली राई जी देवी आपको जोब पूछना आप पूछो देशो देश में नाच कर मैंने बहुत कमाई की धन दवलत की सीमा नहीं आभूशन या वस्त्र अलंकारों की कमी नहीं है परन्तु तन्मन को ढ़ाग दे ऐसा एक भी वस्त्र मेरे पास नहीं है देवी आप जिस वस्त्र के बात कर रही हो वो वस्त्र मतलब किस तरीकी लाजाबरू की रक्षा करना पती के नाम की चुनरी आपके पास सब कुछ है पर तुम्हाई रक्षा करने के लिए कोई पुरुष नहीं है ये लो आज से ये वस्त्र तुम्हारी रक्षा करेंगे करेंगे कि में तु हुई रे दिवानी तेरा सावरिया सावरिया मेरा रंगरसिया मैं तु हुई रे दिवानी तेरा सावरिया मैं तु हुई रे दिवानी मेरा सावरिया मेरा नुपूर पजेह देखू रूंजुन साजन मेरा मन ये लोटा तेरा मन का ववोर मैं तु खुए रसिया मन तु खुए रसिया मन का जित चो मैं तु बावरी रे हुई रे दिवानी मेरा सावरिया मैं तु हुई रे दिवानी मेरा सावरिया आज मैं फिल्मे में तो नाचोंगे रे दानी संसाव आज मैं फिल्मे में तु नाचोंगे रे सारी दुनिया के सामने नाचोंगे रे भरी सावानी में तु नाचोंगे रे हाए मैं तो दिवानी तेरी सावरिया हाए मैं तो दिवानी मेरा सावरिया खुली आख मैं देखो मैं तेरे सपली तेरा नाम के माला में चपती रहू आजवादे आजवादे सारी निभाना सानू मैं तो हुई रे हाए मैं तो हुई रे दिवानी तेरा सावरिया मैं तो हुई रे दिवानी तेरा सावरिया सावरिया मेरा रंगरसिया मैं तो हुई रे दिवानी मेरा रंगरसिया मैं तो हुई रे दिवानी मेरा रंगरसिया बेटा इतनी रात होगी फिर भी तुम्हें नीन नहीं आई नीन कैसा है कि मा दिल्ली के गादी पे मैं राज्य विशेख हुआ है सब मेरे अपने लोग आए पर कांचन मासी नहीं आए इसका कारण तो तुम जानते ही हो न जैचन कभी नहीं चाहता था कि दिल्ली की गदी तुम्हें मिले मा वो तो गदी के उत्तरादीगारी जिसने मुझे यहां बिठाया है उनको सोचा था कि गदी किसको देनी है सच बात है बेटा पर जैचन दिल्ली के गदी पर बैठना चाहता था और उसका वो सपना अधूरा रहे गया इसलिए मुझे डर है कि वो कोई जरूर चाल चलेगा उसकी चाल को उल्टी करने की शक्ति ये चवान में है मा और अगर उसे दिल्ली पे कभी हमला करनी कोशिश की तो उसे हार ही मिलेगी मा ये मेरा बहुत बड़ा अपमान है मा जितना हग दिल्ली पे पृत्वी राज़का है उतना भी मेरा ही है पर अब तो फैसला हो चुका है जैचन फैसला तो हो चुका है मा पर जो चीज मागने से नहीं मिलती उसे कैसे छिननी है वो मैं जानता हूँ कभी कभी दूसरों की अमानत लूटने में परिणाम गलत आते है जैचन परिणाम की परवा तो कायर करते मर्द तो हमें से मौत के साथ गले मिलते पर आश्चा कोई मौत से बाजिल जीत नहीं सका है और जैचन कभी हावर माना नहीं है जाम लाओ सुल्तान यह आदमी हमारे तंबू के बार घूमता हुआ पकड़ा गया है छोड़ दो इसे सुल्तान मैं कनोश का गादी पती आद के साथ दोस्ती का हाथ मिलाने आया हूँ दोस्ती के नाम पे अगर दगा किया तो अल्ला कसम तुम्हारी बोटी-बोटी काटके अपने सुल्तान के दिल्ली की गद्दी वह कोई खाने की चीज नहीं है कनोश पती वहाँ पहुशने से पहले पृत्वी राज और उसकी सेनाओ को हमने अच्छी तरह से परख लिया है फिर भी अगर आप हाथ मिलाते हो तो मेरी सारी सेना आपके साथ रहेगी एक से भले दो सही हा दिल्ली की गद्दी मुझे मिलती है तो हिंदुस्तान की तारिक में तुम्हारा भी नाम लिखा जाएगा कि एक राजबुत की वज़े से हिंदुस्तान हमें मिला चाहे वह फिर तुमारे अंदर की लड़ाये हो या मन की इर्षा हो इर्षा की आग बहुत बूरी होती है लाइचान, हमें आपकी दोस्ति कबूल है, मिलो हद्थ। पुत्वी भी शान्त में बेटा है बापुजी, उस दानों के से शान्त करना है, वो मुझे अच्छी तरीके से आता है। पुई करें बेगी थे ची कवा चाना है मिलोग पुई खasoां करें आता है तरीके से लाइचान जाने लुई धस्त Macri 하는데 यॉपी दोनी घाइचान सै नização अधै धॉगब प्रूब Cr सम लेगी ट जे हैं न tuaइग ऍाद्रा ए्वा उश जाउडन से इसा ऑनसे हैं आकलोग आकलोग वो जाद्रा प्वो जाम थार मेप एवार आकलोग जाद्रा यार जाद्रा जाद्रा लचल ले उटान है लब मुझाजब ले कि ले वो ले फो ले वो ले इसफे प्रफाल चे हो ले अ और फो ले वो ले इस बाद ले इसेश ले खर ले इस हिर मुझाजब ले और फ हाई कर दो, धार फुजल! कर दो का फे खूणा! कर दो simply कर दो, मैंनाँ कर्याद कर दो, कर दो. कि एप जार है! कर दो, यार हम इसे हम है चुराओ चुराओ है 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 हमारी धर्थी पे यह वनों को साथ देने वाले है हमारे भाई एक दिन ये देश को गुलाम बना देंगे हाँ बेटा और न जाने मेरे जैसे कितनी अभागी स्त्रियों का सोभागे लुट जाएगा कितनी बहने अपने भाईयों से दूर होगी और कितनी सारी माता अपने आखों का तारा खोदेगी महाराज, हमें इस अपमान का वजला लेना ही पड़ेगा हाँ राजन, हमें सामने से दुष्मन पे आक्रमन करना ही पड़ेगा तब दुष्मनों को मालूम पड़ेगा कि दिलीपधी पृतिवराद चोहान से जीतना ये कोई बच्चों का खेल नहीं है हुगली राय जी, आप प्रधान भनने के भाद भी युद्धनीती को नहीं जान दे जब तक सामने से दुष्मन कोई नहीं चाल नहीं चलता और तब तक सामने से आक्रमन करना, ये सेनने के लिए बहुत यहानिकारक हो सकता है किन्तु मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है, कि अचानाग यवानों की हिम्मत कैसे वी दिल्ली पे आक्रमन करने की पक्का कोई अपना ही आजमी का हाथ है चन्द, हमारी दुष्मनी किस के साथ है? यवन के साथ तो फिर दूसरा जान बेदी दुष्मन कौन है? लाइशोज, हमने आपके कहिने में यूद किया, इसका परिणाम क्या आया? अगर सुल्तान, हमें उसकी रंड निती मालूम नहीं थी, और सैनी की कितनी ताकाती वो भी नहीं मालूम थी उसकी ताकत का अंदाज हमें पहले से था, पर यूद में मेरे दो हज़र सैनी को की जान गई सुल्तान, यूद में सैनी को की मोत की गिंती नहीं होती है, हर जीत तो होती ही रहती है जीत? कनुश पती, यहां मैं अपने सैनी को का माता मना रहा हूँ मुझे लगता है कि तुम्हें दिल्ली की राजगदी मिली इसलिए जैचन के आँख में तीर की तरह चुब रहे हो वो बहुत ही जिद्धी और जहरीला इंसान है और उपर से वो कोट निती में पारंगत है उसके चाल को समझदा बहुत मुश्किल है बेटा इसलिए मौसी आप मुझे अपने पुत्र के शौरियों बताने के लिए इदर आये हो कि फिर मेरे मा को मिलने के बहाने जैचन का डर मुझे दिखाने के लिए आये हो अगर जो ऐसा ही है तो एक बात सुन लो मौसी जो अगर जेचन में आप जैसे मा के पेट से जनम लिया है तो मैं भी अपने मा के पेट से जनम लेके आया हूँ ऐसी बात नहीं है बेटा मैं तो तुम्हारे दुश्मन से तुम्हें सावत करना चाहती है तो केदना उस दुश्मन को जाके कि हम भी किसी से डरते नहीं है और अगर वो भी हमसे डरता नहीं है तो वो सेन्य लेके दिल्ली पर हमला करें तो प्रित्विराज भी आपने तल्वार के दम पे बीच मैदान में उसका अदजार करेगा बहन नजाने क्यों भाई-भाई के बीच में ये कैसे बैर का उद्गम हो गया है समझ में नहीं आता कि इसका परिणाम क्या आएगा इस बैर की आग में मैं बे मतलब बरबाद हो गई हूं मेरा सोबाग ये लुटा गया अगर राजपूतों की वीरता अपने आपस के बैर में बिखर जाएगी तो इस भारत देश में यवनों को आने में वक्त नहीं लगेगा यवन तो आचुके है बेहन पर मुझे तो चिंता हो रही है सयुक्ता की जब जैचंत को पता चलेगा कि सयुक्ता प्रुत्वी को प् जाने इसका परिणाम किया आएगा प्यार कि ये दोनों परिंदे कहीं दुश्मनी के चपट में बिखर ना जाए बड़ी बेहन प्रुत्वी मैं तो तुम्हें इतना ही कहती हूं कि तुम मुझे भगा कर ले जाओ मैं दिल्ली के राज महल में तुम्हारी दासी बनके रोज तुम्हारी एक छलक देख़र मेरा मन प्रफुल हो जाएगा तुम्हारा स्वर सुनने से ही मेरे रोम रोम में रहे लिए आशाय तुरुप तो हो जाएगी प्रुत्वी प्रुत्वीरा जो संयोक्त्या के प्रेम की गाथा पूरी दुनिया के सÁमने गाया जाएगा अब तो मेरा भी दिल है कि दुनिया के इतिहास में हमारा नाम स्वारण अक्षरों में लिखा जाए धन्य प्रत्वी धन्य तुम्हारे वीरता पे मैं वारी जाओं भले न पूरा जीवन तुम्हारे वियोग में जोगन बनके जीना पड़े तब भी मैं जीऊंगी जब तक तुम पृष्थि की प्रत्वी के साथ प्रत्वी के साथ प्यार करने का क्या अंचम होता है नहीं पिताजी नहीं चाहिए तो मेरे प्रांड ले लो पर मेरे प्रित्वी का छोड़ दो चलहट दिल्ली पती प्रित्वी राज याद कर ले अपने परमेश्वर को परमेश्वर के दूसरा नाम है प्रेम और प्रेम हमेशा बलिदान मानता है अच्छा तो ले नहीं ये कैसा मैंने बहेंकर सपना देखा क्या बात है बेटी इतने जोर से क्यों चिलाई दादी मा अभी-अभी मैंने एक बहेंकर सपना देखा सपने में मेरा और प्रित्वी का मिलन हुआ नहीं हुआ उसी वक्त पिता जी वहाँ आ गए और पिता जी ने प्रित्वी का खोन कर दिया पेटी, मनुष्य जब अपने सच्चे दिल से किसी को चाहता है न तब उसे हमेशा ऐसे ही लगता रहता है और प्रित्वी राज जैसे कोई दूद पिता बच्चा नहीं जो उसे शिकार कर ले जाए दादी मा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं राज महल चोड़के प्रित्वी को मिलना चाहती हूँ लेवकूफ लर्की, कित्ति राज को पाने की सपना भूल जा मैं चाहता हूँ तो तुझे अभी कर अभी राज महल से बहुर कर सकता हूँ अभिमान तो राजा रावन का भी नहीं टिक पाया द्वार द्वार लाव लशकर बिछाने के बाद भी पर्यम कृपाणू राम लंका पहुच गये और उन्होंने रावन के अहंकार करनाश किया और पिताजी, अगर प्रुत्वी राज ने चाहा तो आधी राज को तुमारी बेटी को उठा कर ले जा सकता है तुझे बाप से ज़्यदा पृत्वी पर गर्व है गर्व नहीं, विश्वास है कारण के मैं पृत्वी राज से प्रेम करती हूँ मन, वचन और कर्म से मैं पृत्वी राज को अपना पती मान बेठी हूँ तेरे मानने से इस राज्य का पत्ता भी नहीं हिलेगा संयुकता, अभी भी कहता हूँ तेरे मन में से गलत फेमी निकाल देना कि इस जन्नम में तो पृत्वी राज को मिलेगी इस जन्नम में नहीं तो आने वाले जन्नम में मैं तो जन्नम जन्नम उनके नाम की जोगन बन के भटकते रहूंगी पर उन्तु पिता जी तुम्हारी दुश्मनी के आग में बेटी की जान को मत जलाओ और अगर आपको बैर ही बनाए रखना है तो उठाओ तलवार और लड़ लो दिल्ली पती के साथ और अगर आप हार गए तो तब तो आपकी नाग करड़ जाएगी ना तुम्हारी उजली आबरू पर कलंग का काला दाग लग जाएगा इससे पहले खुशी-खुशी हम दोनों की शादी करवा दो तो इत्यास के पन्ने पर तुम्हारा नाम अमर हो जाएगा तो फिर कही तुम्हारी लाटली बेटी, राज महर की दहलेज लांग कर, अपने दुश्मन के घर पर संसार बसा ले, इसका विचार करना। कनश की राज पूत देखते रह जाएंगे, और पृत्वी राज मुझे उठा कर ले न जाए, इस बारे में भी सोच लेना, और साथ साथ इस बारे में भी जरूर सोचना, कि तुम्हारा अपना ही खोन तुम्हें दगा न दे जाए, तुम मुझे दगा देगी, उससे पहले मै राज महल के कोने कोने में सेनाइ बिठा दुगा, तेरे दरवाजे पे सोमन का ताला लगा दूगा, और अगर पृत्वी राज आया, तो उसकी मोद के लिए यमराज के पहरा रहेगा, अरे ऐसे तो कितने सारे यमराजों के पहरों में से, पृत्वी राज मुझे उठा कर आज से तो नजर बंद है यहां एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता आप देखते हैं प्रुथ्युराज कैसे आता है एक तरफ मुझे मेरे प्रितम से मिलने के जिग्या सा मेरे मन में प्रबढ आशा जगा रही है और दूसरी तरफ मेरे पिताजी के जिद मुझे जाने से रोक रही है अब मैं क्या करू प्रुतमी मैं लावचार हूं मैं मजबूर हूं अभी मैं क्या करूं क्या करूं अगर नहीं दश्रह से लेके जा सकता हूँ है तो अगर मेरे मर्दान की शरम सार हो जाएगी राच्पुधर धरम शरम सार और अपने परेंट को कलंक लगष आएगी छेयुकता साइंइ को पकर दो इस गड़र को और इसका यहीं के जाए के जितने छोटे छोटे टुब्रा कर दो, ताकि दुनिया वालों को पता चले कि जैस्जन की पूतरी के साथ प्यार करने का क्या अंचाम्जाम होता है! अजय यूगता यूग-यूग से प्रेमी कोई के बंदन में नहीं बंदे हैं एक तरब पिताजी की पाबंदी है और दूसरी तरब प्रेमी का प्रेम अब प्रेम और पाबंदी के तराजु में किसका पलड़ा भारी है ये तो अब तुमें ही नहीं करना है परति इतने गहरे पहरे में से कलोज का कीला कूट कर दूर दिल्ली राज महल ताग मैं कैसे पहुँचू एक तरब कूल की आबरू है और दूसरी तरब मेरा प्यार प्रेम और आबरू मात्र प्रेम होता है सैयुकता लेकिन मैं किस तरह से जाओ ये तो तुमें ही सुचना है सैयुकता मुझे युग-युग से प्रेमी लोग तो प्राण के में परवा किये बगर खुद के प्रेमी से मिलने गए हैं और अगर अगर मैं पकड़ा गई तो और पकड़ा गई तो तो प्रुत्वी राज के नाम से जिंदेगी बर नजर केदमिर होगी और अगर तो नाम पकड़ा गई तो तो प्रेम के हितियास में सैयुकता और प्रुत्वी राज का नाम युगो युगता कमर रहेगा सच में प्राणों के परवा किये बगर प्रुत्वी राज से मिलने जरूर जाओंगी मैं दिलने जाओंगी मिलने जरूर के प्रुत्वी राज से एसमा जरूर जाओंगी जरूर का एाओंगीन. थ्रूर साराओंगे होंरी बदोंगी, को प्रुत्वी लाज़ किए हाँ Г rivers बालत प्रुत्वामा! राज कुमारी आपको महल छोड़के जाने के आग्या नहीं है नहीं चला मुझे चलीए चली क्यों मुझे छोड़वा हाग ङए आराज कुमय सहेब को महल चोड़के भागने की तैयारी कर रहे थे हो आप लोग जा सकते हो मैं जानता про की तो जरूर पॕठी राज से मिलने जाएगी आज अगर तुम मेरी बेटी ना होती तो दुझे फासी पे चड़ा देता समझी लेकिन जब तक मैं जिंदा हूँ तेरा पृत्वी राज से मिलने वाला सपना बिल्कुल पूरा नहीं होगा पृताजी प्रेम और राज निटी का कोई सम्भाद नहीं होता आप सिर्व राज लाल सावें अंध्य होकर पृत्वी को महान कर रहे हो और मैं पृत्वी को सिर्फ प्रेम करती हूं पृत्वी मेरा दुश्मन है आपकी दुश्मनी कदाजित तुमारी बेटी की मौत का कारण ना बन जाए पृत्वी राज की मौत में तेरे जैसी मौत को भी नहीं आने दूँगा अगर आप अपनी मौत को यमराज के पास से वापस ले सकते हो तो मैं भी अपने प्रभु को रुत्वी राज के लिए याश्किर्ति अमर्ता के लिए प्रात्यना करूंगी फुस्तक आज के बाद इस राज महिल से बाहर जाने की कोशिश क तो मौत तेरा नसीब होगी संयुकता दादी मा ये कदम उठा कर तुमने बहुत बड़ी गल्दी की है बोल तो पिदाजी से हुई है दादी मा वो ये नहीं जानते कि दुनिया का कोई भी बंदन सच्चे प्रेमियों को मिलने से रोक नहीं सकता वो ये नहीं जानते कि प्य मेरा प्राण है और जो कोई भी मेरे देह से मेरे आत्मा को दूर करने की कोशिश करेगा तो मैं अगनी स्नान करूंगी पार्वति की जैसे पावन ज्वाला में कूत पड़ूंगी राश्पुरहिच जी आप आजी के दिन सयुकता की साधी की तयारिय करो डेश विदेश के राजाओं को अमंत्रित करो सीवाई के दिल्ली पति पृथी राज जैसी आग्या महाराज प्रधान जी आप पृथी राज का पुत्ला बनाके राज दर्बार में द्वारपाल की जगह पे खड़ा कर दो ताकि स्वयंगुवार में आने वाले हर एक राज्या उसकी हशिया उड़ाए और पृथी राज को मालम पड़े के जैचन की पुत्री को पाना असन नहीं है जैसे आग्या महाराज और हाँ प्रधान जी आप गुप्त विद्या के जानकार हो आप स्वयंगुप्त चर बनके दिल्ली का भेच जानके आओ ताकि हम उसे उसी की चाल से मात कर सक जैसे आग्या माराज प्रुथी राज अब तुझे राज दीती की अच्छी मालूमात होगी प्रुथी राज कागा चुन चुन खायो चुन चुन खायो मास दोने नामत खायो भुही पिया मिलन की आस नहीं प्रुथी नहीं माराज की जय हो अरे आओ आओ कवी राज कवी राज बोलके मित्रता का अपमान मत करिये राजा मैं तो आपको अगर्द्य का समाचार देने आया हूं अभी कौन सा समाचार है कनोच पती राजा जैचन का नियोता मिला है मुझे उसकी पुत्री पर सयुक्ता की शादी किसी और के साथ हो रही है और मैं देखता रहूं तो फिर सयुक्ता खुद के प्राण देदीगी मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा दिल्ली पती अब सयुक्ता को इतना जादा चाहते हो हाँ करनाटकी प्रेम का कभी सीमा या अंत नहीं होता नहीं तो आपको बताता किया मैं सयुक्ता को कितना चाहता हूँ मैं हूँ अकेला तू भी अकेली ये कैसे बंधन में बंध गए हैं पर कौन कौन जानता है इस जग में अरे हम दोनों की प्रेम कहानी दगाबास माराइक नीच निकम्मी निकल जाओ मैं दर्बार में से नहीं प्रदान जी मैंने एक तुछ नर्त्यकी को राज राणी बना दी है जूते हमेशा पैर महीं अच्छे लगते हैं इसने मेरे साथ विश्वास घाथ किया है गैर मर्द के सबस्वाद की स्थाप ना क जात नहीं होती तो आज भरे धर्बार में तुवारा मस्तक काट दिया होता खबरदार जो मुझे स्वामी कहा है तो प्रदान जी अभी इस नीच को इस नगर के भार फेक के आ जाओ ठीक है महराज परन्तु यह सब्मान का बदला बहुत भार ही पड़ेगा अरे चल बदला लेने वोली यहां से निकल वहन थोड़ा पानी दोगे क्या तेरे जिसी कले केरे को पानी तेरे तो पात लगेगा बाड़ी कुल्टा है कुल्टा यह बाई दे घड़ा देवी जी मैं आपको पानी पिलाओंगा लीजिए चलिए देवी जी मैं आपकी मदद करता हूं आईए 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 बैठो यहां आप कौन हो आप मानो तो सेवक न मानो तो दुष्वन मतलब तुम्हें पृत्विराज ने भीजा है खबरदार जो उसका नाम लिया तो नहीं नहीं देवी जी मैं पृत्विराजी बात नहीं कर रहा हूं आप भी पृत्विराज से बदला लेना चाहती हो औ पर मैं भी मुझे लगता है कि तुम पृत्विराज के जासुस होगे पर अब अब मैं उसके कोई चाल में नहीं फसुंगी मैं जासुस जरूर हूं पर कनोज नरेश जाई चंद राठोल का चंद तुम तो सयुक्ता के स्वयमवर में जाओगे ही हाँ तो फिर एक काम करते हैं मैं और चामुन तुम्हारे सेवक बनके तुम्हारे साथ आते हैं हाँ हाँ कनोज राज को ठाट बाट तो दिखा नहीं पढ़ेंगे चामुन हम उदर ठाट दिखाने नहीं पर जाना है जिंदगी को हाथ में लेके सयुक्ता का हरन करने के लिए मतलब तू सयुक्ता का हरन करना चाथा सयुक्ता की शादी होगी तो सिर्फ पुत्वी राज से परन्तु वहाँ पे जानका जोखिम होगा तुम और चामुन क्या करोगे और तीसरी ये करना टकी उदर पोच चुके होगी तेरी कहानी करुण है तू चाहे तो मेरे राज महल में आश्रा ही ले सकती है महराज आपका योकार मैं कभी नहीं भूलूंगी महराज आपका पहला पासा तो सही गीरा है दूसरा पासा सही उताक एक सैमवर के बाद सुल्तान के साथ जब दिली सर करेंगे तब पृत्वी राज को पता चलेगा कि राजनीती में कितने काटे हैं प्रभू सुना था कि कि प्रेम का रास्ता अगनी के ज्वाला जिसे होता है आज आज वही ज्वाला मेरे रुधै के आत्मा को जला रहा है प्रुत्वी को प्यार करने का मतलब ये बिरहा और आखों में आशू तक मैं कभी भी प्रेम करने की भूल नहीं करती प्रेम को भूला देने वाले ये भूल जाते हैं कि प्रेम ये तो प्रभू का दूसरा नाम है और जिसे प्रभू पर शरद्धा नहीं रहती वो कभी भी सच्चे प्रेम को पा नहीं सकते सयुकता आप कर नाम जानकर नफरत नहीं करना बेहन मेरा नाम करनट की है शेर की गुफा में अपने ये कोमल हाथ डालने से पहले ज़रा सोच लेना कि तुम कहां और किसके महल में खड़ी हो तुम तो पृत्विराज के अरधांग नहीं थी की नहीं और उनको दिये है वचन को पूरा करने के लिए मैंने अपने आउप को मोत के मुँ में ढखेल दिया है मतलब मैं कुछ समझी नहीं ऐसे समय में आप उल्टा सिदा कदम मत उठाईए इसलिए मैं तुम्हें बताने आई हूँ कि पृत्विराज तुम्हारे स्वैमेर में आएंगे ज़रूर आएंगे सुनो करना टेकी तुम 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 तो देवी हो हाँ महाराज की जय हो आपके आगय का पालन हुआ है सहयुक्ता के मन से पृत्विराज के नाम का ब्रह्म चला गया इस कुशी में वो समयम्वर में आने के लिए राजी रहे तक है हाँ देखना वो सिंगार करके कितना खुश हुई है कर दो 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 बोले, बोले, डोले, मंडोले, छेडा जो तुने सरगम, आयार सक्की परदे सी फ्रीतम, आयार सक्की परदे सी फ्रीतम आठ प्रहर भी बिन्न ठला दे, वो आठ प्रहर भी बिन्न ठला दे, शर्मा दे, हाई वल खादे, तू तो जाने दिल की थड़कन, तन मन जागे प्यार की तड़पन, छोड़ी, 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 मैं तो छोड़ी लाच शरम, आयार देखो पर दे सी फ्रीतम आयार देखो पर दे सी फ्रीतम आयार देखो पर दे सी फ्रीतम कर दे सी फ्रीतम स्रीतम कर दे बस्यज़ पर दे प्रीतम आयार दे सी ख्रीतम आएंगे जब वोरोप देखेंगे सपना समझ के पाहों भी लेंगे आएंगे जब वोरोप देखेंगे सपना समझ के पाहों मिलेंगे उनके दर्शन के मैं प्यासे जणम जणम के मैं दो दासे जपती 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 उनकी माला में हर दम आयारे देखो परदे सी प्रीतम आयारे देखो परदे सी प्रीतम आयारे तेरा परदे सी प्रीतम मुझे आयारे प्रीतम आयारे तेरा प्रीतम मुझे आयारे प्रीतम तोड़ उड़ जाओं बालम की बाहों में समाओं ओर सवन्ती रूप की रुप की रुआनी साजन से संगम आयार देखू परदे सी प्रीतम आयार देखू परदे सी प्रीतम दोले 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 मन दोले तुन छेड़ा जो सरवं आयार तेरा परदे सी प्रीतम आयर देखू Pरदे से पिरितम आयर देखो Pरदे से पिरितम अरे माचा आगे ऐसे राजा को देखे अ misin देखे आज के आज के सुनो चात्रियों बात कहो एक पुरानी आप मानोगे तो बात है भवानी की सबने एक साथ धर्ती के अन को खाया सुन लो आज भाई भाई बनने की शपद गाथा हे सारी कहानी खत्म हुई इस कहानी के आगे अरे दुश्पनों के सैनिकों को मार के भगाओ तो कभी हिंद पे दूसरों का राज न आए कवी चंद्रवीर आज बस यही गीत गावे कवी राज ये कवीता आप अपने राजा को सनाओगे तो साइध हिंदुस्तान की राज सत्ता नहीं पल्टेगी कनोजवीर मेरा राजा तो समझ के बैठा है आप सब अगर समझ लोगे तो सब का भला होगा नहीं तो आपके राजकुल का नाम इत्यास में गड़ारी के कारें काला लिखा जाएगा अगर अच्छा चाहते हो तो आपके राजा को कहिना कि दिल्ली की गादी मुझे सौब दे दिल्ली की गादी ऐसे नहीं मिलती है राठोर राज सही बात है आपके अहंकारी राजा के दिमाग में इसी बात नहीं आएगी इसलिए उसके अहंकार को तोड़ने के लिए मेरे दर्बार के द्वार पे प्रुत्वी राज का पुत्ला लगाया है अभी सहयुक्ता के आशा को छोड़ दे वो तो आने वाला समय बताएगा कनोश बती राजाओ प्रजाजनो वीरो नर वीरो अभी राजकुमारी सहयुक्ता वर माला लेके आएगी और अपने लिए वर पसंद करेगी बेटा सहयुक्ता मेरा अशिर्वाद है कि अभ्स शेष नल्थर्णनो अग्सिर्णा ग्रण करेगा भी लędzie कर दो कर दो एमान प्रहोंजर जुए है? कर दो लिजा है? कर दो ऑफरोगा है? थो मैं आगगा है, कर दो डिमान आगे कर दो जा है? राजकुमारे, बुड़ा हुआ तो क्या हुआ, बदन तो अनुभव की कोई कमी नहीं है सयुकता, राजन, तेरा खेल खतम हुआ, अब बाजी हमारे हाद में है, याद रख, ये कटार किसी की सगी नहीं होती चल सयुकता मैं आ गया हूँ, कनोजपती जेचंद राज, मांगने से दिल्ली नहीं मिलेगा, पर अगर जिगर में टाकत हो, तो सयुकता जरूर मिलेगी, जो मैं सयुकता से प्रेम न करता होता, तो आज तुम्हारा सिर दिल्ली के चुराये पे लटका देता, जेचंद, हिम् मैं आपके पिछा आता हूँ, ठीक है, जाइचंद, बोल दे तेरे सहीनिकों के हथ्यार रख दे, बोल, चलो अपने हथ्यार फेक दो, सहीनिकों, पिछा करो इनका, करको है, जाइचमा करें । झाल जफ़े से घप झाल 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 पर भुल झाल झाल करेंट झाल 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 कर झाल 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 हे पृत्विराज की भीरता का और ये है उधा हरण भरे दर्बार से किया हे किया है सयुक्ता का अपहरण सयुक्ता तुम्हारा सपना पुरा हुआ सपनों की आज शुरुवात भी है स्वामी मुझे ते तुम्हें पृत्वी पती बनते वे देखने की इच्छा है अरे पृत्वी पती होने के लालसा में कहीं कोई महत्व की चीज ना घुमा बेटू सयुक्ता स्वामी जाम अपनी नजर से तुम पिला दो जाम अपनी नजर से तुम पिला दो जरा पल को में मुझे को बिठा दो जान जान के के मुझे को ना सता ना हाई दिल में बसा के ना मिटा ना होट तेरी जैसी है गुलाबों का फूल होट तेरी है जैसी है गुलाबों का फूल आखों से शरे की प्रितम ने कुबूल मन दिन रात गाए बस तेरी ध्वनी तेरी मोहबत से हुई माशूर दिन दरपण में देखू तेरी सूरत हाई दिल में बसा के ना मिटा ना चाम नजरों से तु मुझे पिला ना उजरा अपने तु पलकों में बिठा ना मिठी सपनों की सरगं बजते रहे मन प्यारी प्यारी धुन गाने लगी मन पागल हुआ देख पतंग बनी हस्ते हस्ते दिल ले गई तेरी दिल लगी फिर योवन की जाम छल काए रे जरा पलकों में मुझे को बिठाओ रे जान जान कही के मुझे को न सताना हाई दिल में बसके न मिठाना रस भरी तू काम का रंग भवन रस भरी काम का रंग भवन चली संसन हवा चली बैरी पवन ओ कैसी है तेरी मोह माया कैसी तारा बनी है जंदा सुमन आओ प्यार से लिपट जाए जरा पलकों में मुझे को बिठाना जान जान कहके मुझे को न सताना ओ जरा पलकों में मुझे को बिठाना जान जान कहके मुझे को न सताना ओ सरा पलकों में मुझे को बिठाना प्रेम और राज जीटी का कोई समध्य नहीं होता आप से राजलाल सामें अंध्य होकर प्रुत्वी को महान कर रहे हो और मैं प्रुत्वी को सिर्फ प्रेम करती हूँ आपकी दुश्मनी कदाजित तुमारी बेटी के मौत का कारण न बन जाए तमारा मौत सुकारे न बन जाए नौई हाँ जैशन तेरी इर्शा और जित का परिणाम देख लिया तुने दोनों प्रेमियों को आज तक कोई जुदा नहीं कर पाया है आज तेरे भरे दर्बार में प्रुत्वी राज तेरी बेटी सयुक तका हरन करके गया है अभी भी समय है जैशन प्रुत्वी राज संधी कर दे तु अब दिल्ली की राज गती पेटने की इच्छा भूल जा प्रुत्वी से तु कभी नहीं जीत पाएगा प्रुत्वी महान है वीर है और बुद्धिमान है उसका उधारान तुझे तेरे दर्बार में मिल गिया है जैशन भूल जा प्रुत्वी को और भूल जा दिल्ली की राज गती को तेरी इर्शा और ये तेरी लाल्शा एक दिन तेरे राज को तुझे लेके डूप जाएगी डूप जाएगी नाइट वाहाह जाएगी रूप जाएगो अपारान वाहाँ āंप colors हुआ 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 है शाबाज शूर्विरो धन्या हो तुम लोग वाह शाबाज भूबलिराई तुने यववन को पकर लिया पगड़ लो सुल्तान को और ले चलो महराजा दिराज की जै हो अज फिर से सुल्तान को बंदी बना के आपके सामने लेके आया हूँ असलाम वालेकुम दिल्ली पती वालेकुम असलाम सुल्तान दिल्ली का दरबार देखने का बहुत शौक था ना तुम्हें तो देख लो नजर भर के देख लो फिर से कई मोका मिले या ना भी मिले पुर्थी राज जी आपके जैसे विर्पुरुस इस धर्ती पे पैदा होते रहेंगे तो कोई भी दुश्मन को हिंदुस्तान पे चड़ाई करने से पहले दस बार सोचना पड़ेगा आपकी विर्पुरुस इसलिए आपके सलामी के जवाब के रूप में मैं तुम्हें सजा देना नहीं चाहता पर सजा के बदले माफी देना चाहता हूँ माफ करना महराज दुश्मन को माफी देना यह घौर अपराद है राजपुतों को राजनिती सिखाने की कोई जरूरत नहीं हूब ली रहा है राजपुत राजनिती जानते है उसके साथ साथ उसका धरम भी नहीं भूलते शमा अविर्यस से भूशनम पर महराज मैं अपने जान जोकिम में डाल के सुल्टान को पकड़ के लाया हूँ आपसे जादा चामुंडा और गाइमाक जादा शक्तिवान है जो एसे सो सो सुल्टान को छटी का दूद याद दिला सकते है ठीक है पर महराज एक अनुभवी प्रधान की बात मानो पर यह राजदर्बर में से जाने से पहले तो मैं तामडे पत्र पे एक चीज लिखनी होगी क्या फिर से दिल्ली पे चड़ाई नहीं करोगे पृत्वी राज जी जान है तो जहान है जिन्द्गी से कोई चीज प्यारी नहीं है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है क्या जाने दुश्मन दुश्मन को मुक्त किया जिसने और दिया जीवन दान युगों युगों से जगत पुरान अरे गाएगा आपका नाम सेयुकता स्वामी स्वामी लगता है कि आठो प्रहर और अठारा घड़ी तुमसे इसी तरह से लिप्टे रहूं सेयुकता मुझे भी ऐसा लगता है कि जो हाथ यूध लड़ लड़के ठक चुके है वो हाथ आपके कोमल शरीर का स्पर्श लेते रहे और प्रेम के रंग में में रंग जाओं स्वामी नहीं जानते कि प्रेम बनाने वाले प्रभू ने प्रेम शब्द में ऐसा भी क्या भर दिया है कि बहुत से रातों का मिलन भी अधुरी ही लगते है वो तो प्रेम करने वाले उनसे ही पूछना पड़ेगा तो आप क्या जानते हो मैं सिर्फ प्रेम करना जानता हूँ सच्ची बात है परना हाथ में आई इस दुश्मन को ऐसे छोड़ न देते आप दुश्मनों को भी शमा करना ये वीर्टा का चिन्न है पर कभी-कभी शमा का परिणाम विपरित आता है सिकंदर ने भी एक बार पोरस को माफी दी थी पर वो दा का दुश्मन था सच में तो उसने सिकंदर की जान बचाई थी पर ये तो मुझे परिणाम की परवान ही है सयुकता जिस घड़ी में जो होने वाला है वो होके रहेगा जो वीधी का लेख है वो कभी नकार नहीं सकते ये तो वीधी की विचीत्रा कहलाती है आपके जिसे आद्मी का अपमान करना पृत्वी को एक दिन बहुत भारी पड़ेगा हाँ महाराज पृत्वराज को दिल्ली के गद्दी पेसे निकालने के लिए आप जैसे खाओगे वैसे मैं करूँगा पर आप में भरोजा कैशे करूँ के आप पृत्वी के विरुद में हो महाराज उसका सबूत मैं आपको कल शाम तक दे दूँगा तो हुबली राई जी तो कल साम तक आपको दस हज़ार सोना मोहरे मिल जाएगी सहयूकता महाराज की जै हो प्रदान जी आपसे मिलना चाहते है आज्या है महाराज की जै हो क्या बात है प्रदान जी महाराज बात करने से मेरा दिल और होट दोनों काप रहे है और बोलने से पहरे मेरी जीब अटक रही है पर महाराज नई बोले रहा नहीं जाएगा मैंने आपका नमक खाया है ऐसे भी क्या बात है ब्रदान जी? जो करनाटकी को हम पवित्र मानते थे न वो करनाटकी के केवार के साथ नाचाय संबंध है क्या कहा? ना ना महराज, मेरा मन नहीं मान रहा कि करनाटकी की किसे और के साथ गलत संबंध है महराज मेरे बोलने पर अगर आपको विश्वास नहीं आता हो तो अभी क्या अभी आप करनाटकी के निवास पर जाके देख सकते हो इसमें जरूर कोई शडियंत्र लग रहा है आज से एक नहीं पर दो बहने मेरी समझी करनाटकी तुम्हारी से वीर पुरुष को कौन प्यार नहीं करेगा आओ करनाटकी आज मैं तुझी भेट देना चाता हूँ नई भाई प्रत्वी यह आपने क्या किया हट कुल्टा कुल्टा कलंकी नहीं मत चलन जो कहना है वो कहलो स्वामी आप तो जानते ही थे कि मैं नगर नगर और दरबार दरबार नाचने वाली एक नर्तिकी थी और आज तुमने अपनी जाद बता दी है नीच कही कि तो कभी राज राणी नहीं बन सकते ही स्वामी वेसे भी लोग मुझे नाली का किड़ा कहके हमसे घ्रिणा करते है पर आप पर आपने मुझे पर शुहाक की चादर ओड़के मेरी रक्षा की है और तुमने उस रक्षन का दुरुप्यो किया है नहीं स्वामी हम नाचने वाली कभी किसी को वचन देते है तो तो हम वो वचन का पालन करते है नर्तरकी और वफादार तुम तो धन की लाज़ी ओ धन के धन की नहीं हमें धनी की ही चाहत होती है हमारे पास सब कुछ होने के बावजुद हम उनके नाम से ये बहुत सागर तैर ना चाहते है और ढोंग मत कर कलंकी नहीं और निकल जाओ मेरे महल में से सामी साम और आज तुमने अपनी जाद बता दी है नीच कही कि तु कभी राजराणी नहीं बन सकते ही और आज तुमने अपनी जाद बता दी है नीच कही कि तु कभी राजराणी नहीं बन सकते ही हाँ एक तन अर्थे की घर बसाती नहीं और जब घर बसाती है तो वहां से उसकी अर्थी निकलती है चामुन चामुन रुको मैं तुम्हें ढूड़ रहा था क्या बात है इतने घवराई में क्यो पृत्वीराज पेमाज चंता करके उसका व्च लिए पृत्वी ीयाकर वें वहात है तुम्हें पता चलेगा क्लकन है पृत्वीराज आ स्टाऄको मारा आ अरे हट रहे दुस्मन, जिसने तेरे लिए अपनी जान की भी परवाना की, अरे जो रांड की लडाएं में हमेशा ढाल बन ख़़ा रहता था, तूने उसे मारा? अरे हट धिकार है तुझे अरे धिकार तो तुझे है एक वासना के कीड़े के लिए तुम में सामने भीक मांग रहे हो पुन्य प्रगटता है और जब पुन्य का पुल्ण विराम आता है तब सत्ता पलग जाती है हाँ आज से ये चामूंड तुमारे लिए हत्यार नहीं उठाएगा अरे पुन्य राज कोई कायर बच्चा नहीं है जो तुमारे भरोसे जिंदा रहेगा पुर्थिराज आज अगर तुमेरी बहन के माते का सिंदूर ना होता तो आज चामूंड तुझे जिंदा नहीं छोड़ता सिपाईयो पकड़ लो इसे और डाल दो कैट खाने में अरे क्या कारू मेरी बहन के संबंध के कारण में लाचारू नहीं तो कोई माइकेल आल की इतनी ओकात नहीं के इस चामूंड को हट लगा के दिखाए अरे तेरे सिपाई क्या मुझे कैदी बनाएंगे आज ये चामूंड खुद ही कैदी बनके तेरे कारावास में रहेगा ये दिन है ऐसा और ये दिन की घड़ी और पर रखना है दोस्ती का प्रमाण पर विनाश विनाश काले बिपरीत बुद्धी फे वही है इसके निशान लगता है सराप की प्यालियों में फिरता डुपती जाती है सुल्तान कितने कितने रास्ते सोचे पर मुझे ऐसा लगता है कि अब बाजी अपती तरफ पल्टी हो रही है आ कनोज राज ने तो हुबाई सुल्तान की महखिल में ना आते उसका कारेंट भी आप ही हो जहापना अगर फृत्विराज ने उस दिन मेरे केने पे आपको सजा दी होती तो शायद ये दिन आपको ना देखना पड़ता पराबर बोल रहा हूं की नहीं याद है हुबली राई जी उस दिन आपको राज दरबार में प्रदान बोलके घोर अपमान किया था वो अपमान का बदला तो मैं दिल्ली पती को बता के ही लूँगा समझे? अभी तो वो सयूक्ता के प्रेम में अंधा हो गया है इस मोके को पाने का इससे अच्छा मोका नहीं आएगा जल्दी मत करो करो जराज समय आने पर मैं तुम्हें इशारा करूँगा अभी उसे प्रजा के नजरों में से गिर जाने दो ऐसा सुन्दर तुम्हारा रूप देखकर नैनो को ये मेरे बान आँख मिलाकर देखो मेरे साजन निकलना जाए मेरे ब्रान महराज की जै हो प्रदान जी आपसे मिलना चाहते है के दो प्रदान जी को कि महराज के पास समय नहीं प्रजा जनो महराज आज दरबार में नहीं आने वाले है आज से महाराज कई दीनों के लिए छुट्टी पर है तू भी अकेली ये कैसे बंधन में बंध गए है कौन जानता है इस जग में पर कौन महाराज की जय हो कवीरा जब से मिलना चाते है कवीरा जाओ जाते है कवीरे आज को बोल दो के महाराज के पास समय नहीं है सुल्टान लाहोर और पेशावर पे कब सा हो गया है अब हम दिली के और बढ़ रहे हैं कवी राज महाराज आज भी रंग महल से भार नहीं आएंगे क्या इतने दिन बिद गए तो भी पुरुथी राज अपने रंग महल से भार नहीं निकल रहे हैं और वहां पेशावर अपने हमले की तयारी में है स्वामी, हाँ सैयुकत्य, एक बात पुछू, बुलो ना सरिता बड़े बड़े पहारों की छाती चीर की भी सागर में समाने के लिए दौड़ती रहती है चकोर चांद को पाने के लिए पूरी रात गगन में उड़ते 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 रहती है ऐसा क्यूं? प्रेम के मिलन को पाने के लिए प्रिये सागर भी सरीता को अपने में समा लेता है न आओ तुम मेरे पास आओ सुरज की पहली किरन शाम के उस वक्त को पाने के लिए हमेशा रुखी रहती है वैसे भी एक दूसरे को पाने की लालसा कितनी महान होती है ना महाराज की जै हो कवीराज आप से मिलना चाते है कवी आज को बोल दो कि महाराज के पास समय नहीं है समय नहीं है समय नहीं है तो समय निकालना पड़ेगा महाराज मेरे आज्या के विना आप यहां कैसे आ सकते हो क्या ये बात राजा चक्रवर्ती पृत्वी राज चवान बोल रहे कि मेरा मित्र बोल रहा है और अगर पृत्वी बोलता होगा तो सुन लेना कि आपने मुझे एक बार अभाईवचन दिया था अगर मैं सयुकता के साथ रंग महिन में रहू तो वहां आने का मुझे अधिका है और अगर दिल्ली पती पृत्वीरा चवान बोलता होगा तो भी ये सुन लो कि प्रजाजन आपके अनाम की दुहाई दे रहे हैं और साथ साथ में ये भी जान लो दिल्ली पती के पेशवार तूट गया लाहोर लुट गया और दिल्ली के पाएं हिल गये है मुझे कैसे पर दुस्पनों के डंके बज रहे हैं दिल्ली का आसन डोल रहा है और चवानों की जत के उपर कलंग की कली टिली लग रही है महाकवी आप ये कैसे भूल गए कि ये वही पृत्वी राज है जिनने भरी दर्बार में से इसी संयुक्ता का हरण किया था वो बदी यवन को कैद करने के बाद भी उनको वीर राजा की दरख शमाह कर दी और महाकवी तुम तो तुमारे मित्रे के शक्ती पर ही शक्तर मेठ है कि पृत्वी राज के तलवार की धार कम होई उनके हातों की ताकत में जंग पड़ गया अरे भोग और विलास में होने के बावजुद उनके दिल में दुश्मनों के साथ लड़ाई करने की ताकत है शत्रू का नाश करने की भी ताकत है तो उठाओ तलवार पृथी आज अपने भाईयों के सहारे गिद दिल्ली की तरफ दोड़ते हुए आ रहा है अब देखता हूँ मेरे सामने कौन आता है दुश्मनों के सिर्फ धर से अलग हो जाएंगे वचन भंक करने वाले यवन को मैं जिन्दा नहीं छोड़ूँगा अरे जिन्दा मानने की तो जरौते हैं उस गद्दार हुबली राई को के जो दुश्मन के साथ मिल गया और कईवास को मरवाया और चामुण ने हत्यार निचे रग दिये चामुणा के हत्यार मैं निकालूंगा उसे मैं मनाऊंगा संबंदों के आड में जहर घोलने वाला हमारे ही भाई और यवनों को ऐसा सबक सिखाऊंगा के आने वाली साथ पीडियो तक महाभारती के सामने कोई आग उच्छी करके नहीं देख पाएगा कविराज सयुकता प्रित्विराज के आगे बड़े हुए कदम दुश्मनों के सैन्ने का नाश कर देंगे उसे धूल चटा देंगे उसे आग से निकले वे राग के जैसे बसम कर दूँगा समझे मस्तकों को काटने वाले दिल्ली पती तेरा रंग है दुश्मनों को ठकाने वाले दिल्ली पती तेरा रंग है महा कवी सच कह रहे है राजन मा भूमी की पुकार का स्वागत करो तोड़ दो उन दुश्मनों को जो इस भूमी पर बूरी नजर रखते हैं काट डालो उन हातों को उस भूमी के सुतंत्रता के लिए छपट मानने के लिए उठ रहे हैं रंडशिंगी के ललकार को सुनो महराज और अपने सहिने को कुछ करने के आग्या दो महराज सहिना पती अपने सहिने को को तयार करो इन सब को पुर्व दिशा की तरब कुछ करने को बोलो सहिना पती असो सहियर आप अपने असो सहिने की कतार दै बाजू से कर दो तीर भाला और पाइदल चलने वाले सहिने को को दोनों दिशाओं की बाजू पर तयार रखना इन सभी सह भावानी की अपकार विर्ता और बहदूरी का आज इंत्हान है बोलो सब मिलके जैब भावानी जैब भावानी जैब भावानी जैब भावानी दर्वादा खोलो चामुक भाई चामुक अब तुझे मेरी याद आई दिक्कार है तुझे अपने भाई जैसे दोस्कों तुने छोड़ दिया मुझे शमा कर चामुक मुझे शमा कर मुझे से बहुत बड़ी गल्ती हो गई मेरे भाई हो सके तो मुझे शमा कर देना मैं तुम्हारे सामने भीक मांगता हूँ भीक मांगता हूँ चामुक सिर्फ एक बार सिर्फ एक बार हत्यार उठाना नहीं तो शायद नए पृत्वी नए यह चामुंड अब तेरे लिए कभी भी लोखान के हत्यार नहीं उठाएगा हाँ लेकिन माया भारती की लाज रखने के लिए चामुंड लकड़े के हत्यार से लड़ेगा यह मेरा वचन है चामुंड पृत्वी मेरे दोस्ट जय माभारती हो मैं मैं ब्रहीम क्लेम चामुंड आविचे लिए मैं मा नहीं चामुंड आविचे लिए माँ दया की देवी माँ भारत वर्ष्कों माँ बचालो माँ बचालो माँ कि देवी पुत्र हिंदूस्तान की तारीक बदलने का वक्त आ गया है यहां यवनों का राज होगा नहीं नहीं मानी ऐसा मत बोलो मा यह अशिर्वाद नहीं शिराप है शाप देने का कारण तुम्हें पता है देवी पुत्र मन के अंदर की दुश्मनी एक दिन तो सची हो नह घर जाए तुम्हें पकड़ तलवार कमर कसलतं दुश्मन को ना छोड़ेंगे यह धरम बचाएंगे हम चाहें अपना जान जाए जाए भारती पकड़ तलवार कमर कसलतं दुश्मन को ना छोड़ेंगे यह धरम बचाएंगे हम चाहें अपना जान जाए पकड़ तलवार कमर कसलतं दुश्मन को ना छोड़ेंगे यह धरम बचाएंगे हम चल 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 जी देश बचाओ चल चल जी देश बचाओ चल चल जी देश बचाओ जय भारती, जय भारती पकड़ तलवार कमर कसलतं दुश्मन को ना छोड़ेंगे यह धरम बचाएंगे हम चाहें अपना जान जाए पकड़ तलवार कमर कसलतं दुश्मन को ना छोड़ेंगे यह धरम बचाएंगे हम चल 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 जी देश बचाओ चल चल जी देश बचाओ चल चल जी देश बचाओ जय भारती, जय भारती हुबली राज, तेरे जैसे गद्दारों की वज़े से इस देश में दुश्मनों करा जाएगा अब तु नहीं बचेगा हुबली राज, तेरी मौत तुझे बुला रही है, अब तु मरेगा धो राओ चारूूू कुर कि कि भुछ जी लुट एीर कया क的 एा मेरा καॉम कुर झार वैर एा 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 न हरे ए played के तो आज हम बहुत खुश हुए पृत्विराज देख हमारी फौज तुम्हारी फौज खतम हो चुकी है पृत्विराज को जिन्दा दर्बार में ले चलो उसको सजा हम देंगे ले चलो इसे दर्बार में ले चलो ले चलो इसे असलाम आलेकुम बादशास सलामत वालेकुम असलाम आज आओ दिल्ली के सुल्तान देख लो इस दिल्ली के सुल्तान को आज दिल्ली के दर्बार में तुम्हारा स्वागत कर रहा है एक वक्त तुमने मुझे कहा था आज मैं तुम्हें कहता हूँ कि देख लो कि ये दिल्ली का दर्बार देख लो नजर भर के देख लो फिर सायद इस दर्बार को देखने का तुम्हें कभी मोका नहीं मिलेगा जानता हूँ कि दुश्मन को माफ करना ये राजनिती के विरुत में है फिर भी मैं मैं तुम्हें माफ करना चाहता हूँ पर तुम्हारी आखें निकाल के और बिना आखवाला राजा दर बदर की ठोका रिखाता फिरे ये मुझे हर्गिस मनजूर नहीं है इसलिए जीवन भर तुम्हें आखे वगेर दिल्ली की जेल में बंदी बना के रखूंगा जाओ लेके जाओ इसे इसकी आखे फोड़ दो और ये अभी के दिल्ली के सुल्ता का हुकम है जैमा भारतेश्ट के दुष्मन को माफ करना ये राजनीति के विरुद में हैं फिर भी मैं मैं तुम्हें माफ करना चाहता हूं पर तुम्हारी आखें निकाल के और बिना आखवाला राजा दर बदर की ठोका रिखाता फिरे ये मुझे तर्वीर हुए इस धर्ती के और सरकटे और धर्ती हिंदुस्तान में के इस धर्ती हिंदुस्तान में वाह कवी राज आपका ये धर्ति का प्रेम और सोर्य गाथा से बादसा आफरीन हुआ है मांगो मांगो जो मांगोगे वो ये बादसा सलामत देने के लिए बंदा हुआ है बादसा सलामत बस मुझे सिर्फ अपने परम मित्रा वीर भजरा प्रुति राज चवान को मैं मिलना चाहता हूँ मिलने से कोई फाइदा नहीं है वो तो सो सो किलो की सलाकों से बंदे हुए मेरे केत खाने में अंधा हो के बैठा है अरे भले ही लोगे की सलाकों से बंदा हो लेकिन सेर सेर ही होता है राजा कवी राज अभी वो अंधा समराट इस भुमी पे वो भार समान है नहीं बासा सलामत वो जगत का स्रेश धनूर धर है वो सब्दवेदी बान छोड़ना जानता है और साथ साथ आस्मानों का निसान लेना जानता है सब्दवेदी बान वो क्या होता है बासा सलामत आप उसे बान दो वो आपको प्रमान दे निकले तयार है हवा फिरे बादल फिरे फिरे नदी के पानी अरे शुर्वीर जो बोले तो वो हो जाए भीर ठीक है कवीराज वो ताकत भी मैं देख लूँगा सिपाईयो ले जाओ कवीराज को केट खाने में और उसके अपने राजा को मिलवा दो पुरुच्वी कौन पुरुच्वी मेरे दोस्त मेरे भाई चंद नरा दम में तेरी आखे फोल दो से पहले मेरी आखों क्यों नहीं फोला मेरे मित्र चंद तो केटा था वो सच हो गया भोग विलास में जो में रहा उसी का अंत है यह मा भारती को अब मैं इस आखों से फिर कभी जिंदगी बर देख नहीं पाऊंगा नहीं ऐसा मर पूल तेरे पास होगा तो तलवार दे मैं मौत चाता हूँ मौत जरूद पर बात्सा को मोत के घाट उतार के मतलब मतलब तो अपनी सक्ति भूल गया तेरी हिम्मत हार गया और बार्सों तक पिंज्रे में रहने वाला सेर भी मौका मिलते ही दुश्मन पे वार करना नहीं भूलता हिम्मत और ताकत तो अभी भी जिन्दा है चंद पर मौका मेरा सब्द रुपी इसारा और तेरा सटिक निशाना दुश्मन को खाट उतारने के लिए काफी है और इतिहाज सक्षी रहेगा के प्रुथिरा जन्धा होने के बाद भी अपनी माँ भारती के लिए मर मीटा समय खतम हुआ कवी राज सही बात है मेरे भाई समय पूरा हुआ अभी शिर्प काम करना ही पाकी है प्रुथिरा अभी आपन थोड़े समय के लिए जुदा होते हैं अब सिधा मिलेंगे सुल्तान के दर्बार में और वहां से साथ में जाएंगे बड़े दर्बार में तब तक जै माता जी अब कर दाएंगा देकर दिए कर दियूद़ सायों आपका मीत्र प्रमान देदिक लिए तयार है हां बातसा सलामत अप इसे धनुषबान जो हिसको इसका ही धनुघ मान दो लौ पूरत्वी द्हें दनुघ्सलिन आगये से यही धनुघ्सी बैन से राजा रामने रावन को मारा यही बान से वार करके अर्जुन जीता यही बान से त्रिक पुरारी ने अपनी जीत हासिल की यही बाण उठा के लक्षमन ने लक्षमन रिखा खीची आज वही बाण फिर से तयार है वाह देवी पुत्र वाह अभी डंके की आवाज के साथ तुम्हारे अंध मित्र को कहो के प्रमान दे कतार से लगा है देख चोबीस गाट राजा बैठा वहाँ पर सामने सुल्तान यूँ विराजे उठा धनुश और लगा निशाना जैना भारते जैना भारते जैना भारते हे मा यमुना चंद बारोट की भविशिवानी सच हुई मेरी जीद और इर्षा कलंक भरे काले कामों की वज़े से मैंने अपनी जत खोई पेटी खोई पृत्वी राज जैसा जवाय खोया हिंद माता जैसे मा को मैंने परदेशियों के हाथ बेच डाला मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है मा मुझे अपने अंदर समालो मा मुझे अपने अंदर समालो मा समालो मा ओ बाला में सासा जनम तू मेरा में तेरी रे सासा जनम नहीं जनम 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 मुझे अंदर समालो मा मुझे अंदर समालो मा मुझे जनम